Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी वैकेंसी के बारे में जिसमें आपका कोई भी Exam नहीं होगा। और दोस्तों, पद की बात करें तो दोस्तों ये पियून यानी चपरासी के पद पर ये वैकेंसी निकली हुई है। और दोस्तों अच्छी बात यह है, इसमें आपका कोई भी Exam नहीं होता है। ये दोस्तों विभाग आप यहाँ पर देख लीजिए, उत्तर प्रदेश एक्सप्रेस व इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी लखनऊ। आप यहाँ पर देख सकते हैं लखनऊ डिस्ट्रिक्ट की ये वैकेंसी है। यहाँ पर दोस्तों आवेदन करने की अंतिम तिथि भी आप यहाँ पर देख सकते हैं पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस इसकी अंतिम तिथि है। इस तिथि से पहले पहले आपको अपने फॉर्म को फिलअप करना है। किस तरीके से भरना है वो भी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही फॉर्म को भर सकते हैं, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। और अच्छी बात यह है, इसमें आपकी फॉर्म फीस भी नहीं लगेगी। क्वालिफिकेशन की बात करें तो सिंपल, आपने दसवीं पास कर रखा है किसी भी सब्जेक्ट के साथ, आप इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं, आपने अगर आठवीं पास कर रखा है तब भी आप फॉर्म को भर सकते हैं। और दोस्तों आपको साइकिल चलाने का ज्ञान होना चाहिए। महिला एंड पुरुष दोनों लोग फॉर्म को भर सकते हैं। सैलरी की बात करें तो स्टार्टिंग में जो आपको सैलरी मिलेगी ना, वो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं तेरह हज़ार दो पाँच सौ बारह से बीस हज़ार रुपये आपकी सैलरी रहने वाली है। तो सैलरी भी काफ़ी अच्छी है, आप इसमें ज़रूर से ज़रूर फार्म को भरिए। तो दोस्तों सैलरी भी काफ़ी अच्छी है, आप इसमें ज़रूर से ज़रूर फार्म को भर, भरना है। किस तरीके से भरना है वो भी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। यहाँ पर एज लिमिट भी देख लीजिए, 21 से 60 साल के सभी कैंडिडेट इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये दोस्तों आपको जॉब मिलेगी ना, वो उत्तर प्रदेश के लखनऊ डिस्ट्रिक्ट में आपको जॉब मिलेगी। तो दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी है। अब दोस्तों बात करते हैं कि फॉर्म को किस तरीके से आपको फिलअप करना है। दोस्तों फॉर्म को फिलअप करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। इसे ओपन कर लेने के बाद इसके सर्च बार में आपको लिखना है सेवा आयोजन। आपको सेवा आयोजन लिखकर सर्च करना है। आपके सामने यहाँ पर देखिए जो वेबसाइट दिख रही है पहले नंबर पर, आपको इसी पर एक बार क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर देखिए वेबसाइट खुल के आ जाएगी। आपको यहाँ पर वेट करना है। दोस्तों जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर देखिए इस तरह का इंटरफेस होगा। अब आपको यहाँ पर देखिए दोस्तों एक ऑप्शन दिख रहा होगा जॉब सीकर वाला, आपको इसी पर एक बार क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। देखिए दोस्तों जैसे आप जॉब सीकर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस होगा। अब आपको नीचे की साइड स्क्रॉल करना है। इसमें सबसे पहले आपको अपना साइन अप करना होता है। साइन अप करने के लिए आपको यहाँ पर देखिए दोस्तों दिख रहा होगा जॉब सीकर साइन अप, आपको इस पर क्लिक करके आपको अपनी बेसिक सी डिटेल को फिलअप करके आपको इसमें साइन अप कर लेना है। हमने इसमें पहले से साइन अप कर रखा है। साइन अप करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी यूजर आईडी डालनी है। यहाँ पर आपने जो पासवर्ड बनाया है साइन अप करते समय वो डालना है। और ये कैप्चा कोड यहाँ पर दिख रहा है इस बॉक्स में, यहाँ पर डाल देना है। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर अपनी सारी डिटेल को फिलअप कर देते हैं, फिर आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं।
तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर अपनी user user ID and password को डाल दिया है। अब आपको सबमिट के बटन पर एक बार क्लिक कर देना है। दोस्तों, जैसे आप सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपकी सारी प्रोफाइल खुल जाएगी। देखिए दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अपने नौ स्टेप में अपने रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट करना होता है। पहले व्यक्तिगत विवरण, संपर्क विवरण, शारीरिक विवरण, शैक्षिक योग्यता, भाषा, अनुभव, कौशल, वरीयता, घोषणा, ये सारी डिटेल को वहाँ पर फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए दोस्तों, नौकरी के लिए आवेदन करें, आपको इस पर एक बार क्लिक करना होता है। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर टेंथ लेवल की, ट्वेल्थ लेवल की, ग्रेजुएशन लेवल की सारी वैकेंसी यहाँ पर दिख जाएंगी। आपको शैक्षिक योग्यता वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप जिस भी लेवल की वैकेंसी में फॉर्म भरना चाहते हैं वो आपको सिलेक्ट करना होता है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर टेंथ लेवल की वैकेंसी में फॉर्म भरना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम हाई स्कूल को सिलेक्ट कर लेते हैं और दोस्तों आपको खोजें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। तो चलिए हम खोजें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देते हैं। देखिए दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे आप खोजें वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो भी वैकेंसी चल रही होंगी सारी वैकेंसी यहाँ पर आ जाएंगी। आवेदन करने के लिए आपको यहाँ पर देखिए रिक्त विवरण वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जिस भी वैकेंसी में फॉर्म भरना है उसी के सामने। जैसे दोस्तों हमने यहाँ पर रिक्त विवरण वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है। अब देखिए दोस्तों, हमने इस वैकेंसी के बारे में बताया था, वही यहाँ पर वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी। अब आपको आवेदन करने के लिए नीचे की साइड स्क्रॉल करना है और यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको दिख रहा होगा ऑप्शन आवेदन करें, आपको इसी पर एक बार क्लिक कर देना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे, देखिए दोस्तों आप यहाँ पर लाइव देख सकते हैं, आपका आवेदन सक्सेसफुली हो जाएगा। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं। देखिए दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं application saved successfully please secure. यहाँ पर दोस्तों आपको ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है, आपका आवेदन यहाँ पर हो चुका है। इसी तरीके से दोस्तों आप ग्रेजुएशन लेवल के फॉर्म भरना चाहते हैं, जैसे दोस्तों tenth level, twelfth level, graduation level, बस आपको यहाँ पर देखिए नौकरियों के लिए आवेदन करें, यहाँ पर क्लिक करना होता है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको नीचे की साइड स्क्रॉल करना, शैक्षिक योग्यता में दोस्तों आप अगर ट्वेल्थ लेवल की वैकेंसी में फॉर्म भरना चाहते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पर ट्वेल्थ सेलेक्ट कर लेना है और आपको खोजें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे आप खोजें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए दोस्तों वैकेंसी दिख जाएंगी। बस आपको आवेदन करने के लिए रिक्त विवरण वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे की साइड सीधा स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर देखिए आवेदन करें, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। आपका यहाँ पर आवेदन सक्सेसफुली हो जाएगा। बस आपको एक क्लिक करना है। सबसे पहले आपको इसमें अपना साइन अप कर लेना है। अगर दोस्तों आपका आप भी कोई डाउट होता है तो आप हमें कमेंट्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। देखिए दोस्तों इस भी वैकेंसी में फॉर्म फिलअप हो चुका है, बस आपको ओके कर देना है। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।